नमस्कार, आपका हमारे चैनल पर स्वागत है। आज हम बनाएंगे sevai kheer. अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और रेसिपी को आगे शेयर करना ना भूलें। sevai kheer बनाने के लिए मैंने यहाँ पे कढ़ाई के अंदर थोड़ा सा घी डाला है। घी के अंदर हम सेवइयों को थोड़ा भुनेंगे। सेवइयों को अच्छा गोल्डन कलर आने तक भुनेंगे। सेवइयाँ हमने घी में डाल ली है और अच्छे से कम आंच पर इन्हें हम भूनेंगे। आप देख सकते हैं सेवइयाँ का कलर थोड़ा थोड़ा चेंज होने लगा है। बिल्कुल हिलाते रहना है ताकि जो सेवइयाँ हमारी अच्छे से चारों तरफ से भूनकर तैयार हो। सेवइयाँ हमारी भूनकर बिल्कुल तैयार, आप देख सकते हैं इनका कलर चेंज हो गया है। sevai kheer बनाना बहुत ही आसान है। ये मैंने पतीले में आधा लीटर दूध लिया है। दूध को हम उबालेंगे। दूध में उबाल आ गया है। जो हमारी सेवइयाँ हैं भुनी हुई वो हम इसमें डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे। sevai kheer बनाना बहुत ही आसान है। अगर आपका कभी भी मीठा खाने का मन हो तो आप इसे बनाकर खा सकते हैं। थोड़ी देर में जो सेवैया हमारी वो पकने लग जाएगी, आप देख सकते हैं। ज़्यादा देर खीर को पकाने की आवश्यकता नहीं है। ये मैंने ड्राई फ्रूट लिए हैं, वो हम डाल देंगे खीर के अंदर, जिससे खीर का टेस्ट है वो और भी बढ़ जाएगा। सेवइयाँ हमारी अच्छी भुनी हुई, इसे ज़्यादा टाइम नहीं लगता इस खीर को बनने में। आप देख सकते हैं अच्छी गाढ़ी हो गई है हमारी खीर जो है। अभी हम इसमें चीनी डालेंगे। चार बड़े चम्मच मैंने चीनी का लिया है। अगर आपको ज़्यादा मीठा पसंद हो तो आप ज़्यादा चीनी भी ले सकते हैं, अगर कम मीठा पसंद हो तो कम ले लें। खीर अच्छी गाढ़ी हो गई है। खीर को हम चार से पाँच मिनट तक कम आंच पर पकने के लिए रख देंगे। चार से पाँच मिनट हो गए हैं। आप देख सकते हैं जो खीर हमारी अब अच्छी गाढ़ी हो गई है और कितनी अच्छी पककर तैयार हुई है। देखने में इतनी अच्छी है तो खाने में तो ये खीर बहुत ही स्वादिष्ट है। खीर को हम कटोरी के अंदर सर्व कर लेंगे। चाहे तो गर्मा गर्म इसे खा सकते हैं या फिर एक डेढ़ घंटे के लिए इसे फ्रिज में भी रख सकते हैं। खीर जो होती है वो ठंडी बहुत ही अच्छी लगती है। कितनी अच्छी हमारी sevai kheer बनकर तैयार हुई है। sevai kheer बनाएं और गर्मा गर्म खाएं। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और रेसिपी को आगे शेयर करना ना भूलें। जो बादाम पिस्ते हैं उनसे खीर को थोड़ा गार्निशिंग कर देंगे ताकि ये खाने में और भी अच्छी लगे। धन्यवाद।